हाय एवरीवन, आज हमारे पास एक और Resume है रिव्यू करने के लिए। इसको शेयर करा है M. OMAIR AKBAR ने। I hope मैंने नाम को सही से प्रोनाउन करा होगा, अगर गलत कर दिया तो सॉरी फॉर that, because कभी भी किसी के नाम को गलत प्रोनाउन नहीं करना चाहिए। अच्छा, इस Resume को शेयर करा है लिंक्डइन के थ्रू, पाकिस्तान से हमें ये Resume मिला है। तो एक चीज़ हमें यहाँ पे समझनी पड़ेगी कि इंडिया की आईटी इंडस्ट्री में एंड पाकिस्तान की आईटी इंडस्ट्री में थोड़ा बहुत आपको डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। सो इसी तरीके से वहाँ के इंटरव्यू प्रोसेस में एंड सिलेक्शन में एंड यहाँ के इंटरव्यू प्रोसेस एंड सिलेक्शन में भी आपको थोड़ा बहुत डिफरेंस देखने को मिल सकता है। बट स्टिल इस Resume को मैं इसी तरीके से रिव्यू करूँगा कि जैसे मुझे इनका इंटरव्यू लेना हो। सेकेंड चीज़, जो कॉमन चीज़ें होती हैं पॉजिटिव एंड नेगेटिव पॉइंट्स, वो तो मैं आपको डेफिनेटली बताऊंगा ही बताऊंगा। ऑलराइट, और हाँ, जो भी मैं यहाँ पे पॉइंट्स बता रहा हूँ, चाहे पॉजिटिव चाहे नेगेटिव, प्लीज़ उनको पर्सनली मत लेना। मेरा यहाँ पे मोटिव बस इतना रहता है कि मैं आपके Resume को इम्प्रूव कर पाऊँ। और ये हमारी पूरी प्लेलिस्ट बन रही है Resume के लिए, दो पार्ट्स आ चुके हैं और भी बहुत सारे पार्ट आएंगे। अगर आपको भी आपका Resume review करवाना है, आप मुझे लिंक्डइन के ऊपर शेयर कर सकते हो Resume को। और अगर आपको मॉक इंटरव्यूज़ देने हैं तो डेफिनेटली हम लोग वो भी कर सकते हैं। ऑलराइट, ओके। अच्छा, वैसे देखो ये एक full stack developer interns हैं, तो इनके हिसाब से Resume काफ़ी बढ़िया है और एटीएस के हिसाब से भी ये Resume काफ़ी सही लग रहा है मुझे। अब एटीएस क्या होता है अगर आपको नहीं पता तो लास्ट वाले दोनों पार्ट्स देख लेना, वहाँ पे मैंने डिटेल में बताया। अगेन मैं बार बार एटीएस के बारे में बताऊंगा तो फालतू में वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगी, राइट। सो एटीएस के हिसाब से भी ये Resume काफ़ी अच्छा है। एक चीज़ जो यहाँ पे इम्प्रूव करी जा सकती है, जो कि सबसे ऊपर ही है, वो ये कि जो अलाइनमेंट्स है ना, जैसे कि नंबर का, ईमेल, लिंक्डइन, इन सब का, ये थोड़ा सही नहीं लगा। यहाँ पे मुझे जो लिंक लिंक्डइन का आइकन एंड जो ये गिटहब का आइकन है, ये थोड़े छोटे लग रहे हैं। ये फ़ोन वाला आइकन और ये लिंक वाला आइकन, ये मुझे थोड़े से बड़े लग रहे हैं, राइट। एंड यहाँ पे जो पोर्टफोलियो एंड जो ये मैप वाला आइकन है, इसके बीच में थोड़ा सा गैप ज़्यादा लग रहा है एंड then इनके बीच में थोड़ा सा गैप कम लग रहा है एंड यहाँ पे भी मुझे थोड़ा गैप ज़्यादा लग रहा है, तो आप इन गैप्स को भी फिक्स कर सकते हो। एक चीज़ मुझे ना थोड़ी अजीब लगी यहाँ पे, मे बी अगर आप लोग फ़ोन का आइकन ऐसे यूज़ करते हो, अगर मैं नॉर्मली फ़ोन आइकन यहाँ पे ढूंढता हूँ ना इस तरीके से, तो आप देखोगे कि ये थोड़े उल्टे होते हैं, राइट। आप देखो इनका मुँह इस तरफ है, इस तरफ है, राइट। बट यहाँ पे जो थोड़ा आइकन है ना, मुझे लेफ्ट साइड लाइन लग रहा है, तो आप इसको देखना कि ये आप लोग वैसे यूज़ करते हो या फिर आपने गलती से करा है। उसके बाद में देखो, अगर आप चाहो ना तो यहाँ पे full stack web developer या फिर सॉफ्टवेयर इंजीनियर एक ही चीज़ मेंशन करो। आपकी प्रोफाइल के हिसाब से आपको full stack web developer ही मेंशन करना चाहिए, सॉफ्टवेयर इंजीनियर आप हटा सकते हो, वैसे कोई दिक्कत नहीं है, रख सकते हो, बट एक चीज़ काफ़ी रहेगी। सेकेंड चीज़, अगर आपको दोनों चीज़ें यहाँ पे रखनी है तो आप यहाँ पे देखो सॉफ्टवेयर इंजीनियर, यहाँ पे दोनों के जो फर्स्ट लेटर है वो कैपिटल रखें, देन यहाँ पे वेब एंड डेव, यहाँ पे आपने लेटर स्मॉल रख दिए, तो या तो आप इनको भी कैपिटल कर लो या फिर आप इनको भी स्मॉल कर लो, बट एटलीस्ट इनको अलाइन रखो। इसी तरीके से जो ये यहाँ पे यूनी रखा है आपने, आई गेस ये कोई यूनिवर्सिटी चौक वगैरह होगा। सो, आप देखना कि यहाँ पे चौक की स्पेलिंग भी हम लोग यहाँ पे, अगर ये चौक वही वाला है जो मैं समझ रहा हूँ, चौराहे वाला चौक, सो, अगर आप इसकी स्पेलिंग भी चेक कर लेना, हम लोग यहाँ पे अलग स्पेलिंग यूज़ करते हैं। सेकंड चीज़ जो इसका फर्स्ट लेटर है, आप चाहो तो इसको भी कैपिटल कर सकते हो, जैसे आप लोगों ने बाकी आइकन्स में आ, करा हुआ है, राइट। ओके, देन इसके बाद में देखो आपने यहाँ पे जो डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है ना, इतना बड़ा डिस्क्रिप्शन कोई पढ़ता नहीं है, इसको आप चाहो थोड़ा और शॉर्ट कर सकते हो, इतना बड़ा देखो अगेन डिपेंड करता है कि वहाँ पे क्या प्रोसेस रहता है, किस तरीके से रिज्यूमेज मोस्टली बनाए जाते हैं, बट मेरे हिसाब से इसको जितना आप छोटा कर सकते हो ना इतना कम करो, बिकॉज कोई नहीं पढ़ने वाला इतना। जो जब इंटरव्यूज लिए जाते हैं तो बहुत सारे रिज्यूमेज होते हैं, इतना कोई नहीं पढ़ता, तो आप चाहो तो इसको थोड़ा सा शॉर्ट कर सकते हो। यहाँ पे एक जगह ना आपने, हाँ राइट, देखो यहाँ पे कोमा लगा रखा है, आई थिंक आपको फुल स्टॉप लगाना चाहिए था, ये कोमा आपने लगा दिया। ये चीज़ें ना एक जो full stack developer या फिर वेब डेवलपर होता है उसके लिए थोड़ी सी ज़्यादा मैटर भी करती हैं, जो अलाइनमेंट वगैरह होता है, बिकॉज देखो उसको सी एस एस में अलाइनमेंट करना होता है खूब सारा, राइट। सकता अगर आप अपने Resume के अंदर ये चीज़ें सेट नहीं कर पाओगे ना तो इंटरव्यू लेने वाले के दिमाग में जाएगा कि ये Resume के अंदर जो इसको इसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसके अंदर आप चीज़ों को लाइन प्रॉपरली नहीं कर पा रहे हो तो क्या प्रोजेक्ट में कर पाओगे या नहीं कर पाओगे। सो ये छोटी छोटी चीज़ें मे बी दूसरे प्रोफेशन के लिए इतना मैटर नहीं करेंगी, बट आपके प्रोफेशन के लिए ये चीज़ें काफ़ी मैटर करेंगी। थर्ड चीज़, मे बी आपका अभी यहाँ पे डिग्री चल रही होगी एंड डिस्टेंस से आप लोग कर रहे होगे, बिकॉज हम लोग मोस्टली क्या करते हैं जब भी कॉलेज में होते हैं तो हम लोग इंटर्नशिप तो कर सकते हैं बट किसी कंपनी में डायरेक्टली काम नहीं कर सकते हैं। जो आपकी स्किल्स है ना, कोशिश करो कि आप इनको थोड़ा सा ऊपर कहीं मेंशन करो, बिकॉज जब हम लोग कभी किसी कैंडिडेट को सिलेक्ट कर रहे होते हैं तो सबसे पहले हमें ये देखना होता है कि इस कैंडिडेट को आता क्या है। और स्किल्स अगर आप यहाँ पे नीचे करोगे तो इतनी सारी चीज़ें पढ़ने का कोई पॉइंट नहीं है, यहाँ पे लिखी हुई हैं। सो बेटर ये है कि आप स्किल्स को थोड़ा सा ऊपर रखो और वो थोड़ा सा ज़्यादा ठीक रहेगा। और जो आपने अदर्स लिखे हैं ना, बेटर है कि आप अदर्स की जगह पे यहाँ पे टूल्स लिख दो तो वो थोड़ा सा ज़्यादा ठीक लगेगा, बट बिकॉज अदर्स ना थोड़ा समझ नहीं आता एक बार के लिए, टूल्स थोड़ा सा बेटर लगता है। और जो आपने यहाँ पे प्रोजेक्ट के डिस्क्रिप्शन लिखे हुए हैं तो इसमें आप क्या कर सकते हो ना, पहले प्रोजेक्ट, देन उसके बीच में प्रोजेक्ट की टेक्नोलॉजीज एंड बहुत ही शॉर्ट डिस्क्रिप्शन इतना, ठीक है। देखो अब मुझे ये चेक करना हो कि इस फ्लेक्सीफाई के अंदर कौन सी कौन सी टेक्नोलॉजीज यूज़ हो रखी हैं, तो मुझे पूरा ऑलमोस्ट रीड करना पड़ रहा है कि front end, back end, TypeScript, next J S, यहाँ पे वर्चुअल, उसके बाद में पता नहीं क्या, यहाँ पे आपने चार्ट डॉट जे एस, तो इस तरीके से डाला हुआ है। बेटर आप क्या कर सकते हो ना यहाँ पे आ, कि पहले यहाँ पे प्रोजेक्ट का नाम, प्रोजेक्ट क्या है, उसके बाद में टेक्नोलॉजीज जैसे कि TypeScript, next J S, chart J S, moment J S, जो भी आपने यूज़ करी है, उसके बाद में एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन कि वो प्रोजेक्ट करता क्या है, ठीक है, ये कर सकते हो। और उसके बाद में अगर आपका यहाँ पे कोई स्पेशल रोल रहा है तो उसके अंदर एक लाइन लिखो रोल्स की कि आपका उसके अंदर क्या रोल था, आपने क्या क्या काम करे, राइट। सो बेटर रहेगा। पॉइंट फिर भी दो तीन ही बनेंगे, जैसे आपने तीन चार बना रखे हैं वो ठीक है, बट स्टिल अगर आप लोग इस तरीके से लिखोगे आपके रोल्स अलग से, टेक्नोलॉजी अलग से और वो प्रोजेक्ट क्या काम करता था, क्या काम का था वो प्रोजेक्ट, तो वो बेटर लगेगा। देन उसके बाद में देखो ये तीन डॉट्स छोटे हैं, ये जो एक डॉट है ये आपने पता नहीं क्यों अलग से बड़ा रखा हुआ है, मे बी कुछ स्पेशल है क्या, सो आप ये भी देख लेना। ऑलराइट, बाकी जगह आपने सारे के सारे ये डॉट्स हैं ये छोटे रखे हैं। एक यहाँ पे एक्स्ट्रा डॉट भी आ रखा है लास्ट में, ये वाला, तो आप इसको भी देख सकते हो कि इसको आपने आ, किस तरीके से मैनेज करना है। और देखो यहाँ पे आपने लिखा है इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर, एंड इसके बाद में आपने क्या करा, एक पॉइंट बना रखा है यहाँ पे बैचलर ऑफ कंप्यूटर इंजीनियरिंग। तो देखो आप इस यूनिवर्सिटी से एक ही तो कोर्स करोगे, ऐसा तो है नहीं कि दूसरा भी करने वाले और यहाँ पे पूरी लिस्ट आने वाली है। तो इसको यहाँ पे इसका सम जो सब पॉइंट है ना वो मत बनाओ, इसको यहाँ पे bachelor of software engineering and then यहाँ पे यूनिवर्सिटी का नाम कोमा डाल के या फिर यहाँ पे एंड देन उसकी टाइमिंग ये डाल सकते हो आप इस तरीके से। ऑलराइट, देन अगर आपने यहाँ पे ओ सी टी अक्टूबर का ओ कैपिटल रखा है तो मई का भी एम कैपिटल रख लो, वो मेरे हिसाब से थोड़ा सा बेटर रहेगा। देन मुझे लगता है यहाँ पे फ़ॉन्ट का भी डिफरेंस है, बिकॉज जो यहाँ पे आपने डैश हाइफन यूज़ करा है वो स्मॉल है और जो ऊपर यूज़ करा गया है थोड़ा सा वो कैपिटल है, ठीक है। एंड देन नाउ का भी आ, ये है ना, आप यहाँ पे या तो फिर आप करो टिल डेट, राइट, या फिर नाउ का तो थोड़ा एक अजीब सा लगता है, आप यहाँ पे टिल डेट मेंशन कर सकते हो आई गेस, वो बेटर रहेगा। एंड इसका भी जो फर्स्ट लेटर है वो भी आप यहाँ पे कैपिटल कर सकते हो, राइट। एंड मोस्टली आप क्या कर रहे हो, जैसे कि यहाँ पे इस्लामाबाद का फर्स्ट आपने लेटर कैपिटल रखा, यहाँ पे जुलाई का फर्स्ट पाकिस्तान का पी कैपिटल है, मोस्टली चीज़ें आप ऐसी कर रहे हो तो वीडियो का जो फर्स्ट लेटर है ना उसको आप कैपिटल रख सकते हो। और देखो हर किसी का वीडियो लिंक और ये चीज़ें डालने की ज़रूरत नहीं होती हैं, आप एक दो प्रोजेक्ट का डालो या फिर एक ही लिंक डाल दो वो काफ़ी रहता है। वीडियो, लाइव, गिटहब, ये तीनों चीज़ें डालने की जरूरत नहीं है, आप गिटहब डाल दोगे या फिर लाइव डाल दो, वीडियो डाल दो, एक चीज़ काफ़ी रहेगी। सेकंड चीज़, एक और चीज़ मैं हर बार सेकंड बोल देता हूँ, सॉरी फॉर दैट, बट हाँ यहाँ पे देखो जो यहाँ पे आपने फ़ॉन्ट यूज़ करा है जो भी, वो बेसिकली टिल्ट नहीं है, ये थोड़ा आपने टेढ़ा टेढ़ा लगा रखा है, टिल्ट कर रखा है इसको, बट इसको आपने सीधा रखा है, तो इनको भी आप सेम ही रख सकते हो, वो बेटर रहेगा। ऑलराइट, बस ये ही कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं, बाकी आ, सही है। टाइपोज वगैरह मैंने चेक करे, प्रोजेक्ट के अंदर टाइपोज नहीं है। Alright, so that's all for this part. I hope आपके लिए ये सेशन काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। Thanks guys, thank you so much.